जमात इस्लामी हिंद के वाइस प्रेसिडेंट Salim Engineer साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सलीम साहब, एक तरफ सरकार कह रही है ucc जो है वो एक देश एक कानून होना चाहिए, जब देश एक है तो विधान भी एक होना चाहिए, लेकिन आप लोगों की राय इससे मुख्तलिफ क्यों है?
देखिए, ये देश कैसा है इसको सबसे अच्छा हमारे संविधान निर्माताओं ने समझा। ये देश विविधताओं वाला, डाइवर्सिटीज़ का मुल्क है। इसमें हर तरह के लोग, हर आस्था के लोग, इतने बड़े देश को हमारे संविधान ने यूनाइट किया है और डाइवर्सिटी में यूनिटी जो है इस देश की पहचान है। और कुछ मामलात को छोड़कर, कुछ फैमिली लॉज को, कुछ शादी ब्याह और निकाह के मामलों को लेकर या कुछ विरासत के मामलों के अलावा बाकी सारे कानून तो सारे नागरिकों के लिए एक ही हैं। ये जो भ्रम फैलाया जा रहा है कि इस देश में अलग-अलग कानून चल रहे हैं, क्या क्रिमिनल कानून अलग है? क्या जो सिविल लॉज हैं, ज़मीन जायदाद के मसले हैं, उन पे कानून अलग है? सब चीज़ें एक हैं, लेकिन संविधान में ये प्रोविज़न दिया गया है। और जिस ucc की बात ये कह रहे हैं, डायरेक्टिव प्रिंसिपल में बहुत सारी बातें कही गई है। उसमें शराबबंदी की बात है, उसमें कहा गया है कि इस देश की इकोनॉमी ऐसी होनी चाहिए कि पैसा सबके साथ एक ही जगह जमा ना हो जाए। और उसमें यह भी है कि कोशिश की जाएगी कि इस देश में जहां अलग-अलग चीज़ें हैं वहां लोगों के राय मशवरे से अगर कोई कानून बन सकता है तो वो लाया जाएगा, लेकिन किसी पर एक तरफा तौर पर कोई चीज़ भी बनाकर
राय मशवरा हुआ ना, उत्तराखंड में तो एक पूरी कमेटी बनी, सुप्रीम कोर्ट की जज जो है वो रंजना कुमारी, उनकी अध्यक्षता में कमेटी बनी, राय शुमारी हुई, उसके बाद ही ये तो, और ये विधानसभा से पारित हुआ है।
जो लोग ऐतराज़ कर रहे हैं, जिनको तकलीफ है, उनसे राय मशवरा होना चाहिए ना। राय मशवरा कुछ लोग बैठ के आपस में राय मशवरा कर लेंगे, उसको राय मशवरा नहीं कहते। अगर भाई जिस समुदाय पर या जिन लोगों पर उस कानून का असर हो रहा है उनसे राय मशवरा होना चाहिए, उनसे बात की जानी चाहिए।
जिस, हाँ जी,
हाँ।
लेकिन अगर हम वहीं दूसरी तरफ अगर हम देखें तो आ, आ, आप कह रहे हैं कि सरकार का जो मत है,
नहीं, ट्राइ, ट्राइबल्स को क्यों अलग किया? उत्तराखंड में ट्राइबल्स को एक्सक्लूड किया, आप उसको यूनिफॉर्म कहेंगे? इसका मतलब you are targeting Muslims. Tribal, tribals को अलग करने का मतलब यह है कि आप यूनिफॉर्म नहीं चाहते, आप मुसलमानों को तकलीफ देने वाला, उनको शरीयत पर अमल करने वा-, करने से रोकने वाली पाबंदियां लाना चाहते हैं।
लेकिन सरकार का पक्ष ये है कि शादी होगी, शादी ब्याह हो गई, तलाक हो गया, या फिर अडॉप्शन को लेकर के अलग-अलग धर्मों के जो कानून थे उससे बहुत सारी परेशानियां आती थी और उनका मिसयूज किया जाता था, तो उसी को एक एम्बिट में ला करके, एक जगह पे ला करके उसमें ucc बहुत फायदा।
ये सबसे बड़ा झूठ है। सत्तर पिचहत्तर साल में ऐसे कौन से मसले आए हैं जिसकी वजह से Uniform Civil Code न होने की वजह से मसले पैदा हो रहे हैं? बताए सरकार।
जब आप Uniform Civil Code के नाम पर शरीयत के खिलाफ और संविधान में दी गई आज़ादी को एक समुदाय विशेष को आप पाबंद करने का आप कानून बनाएंगे तो उसको यूनिफॉर्म थोड़ी कहेंगे। वो एक, हाँ, वो एक नफरती एजेंडा।
वहीं दूसरी तरफ वहीं दूसरी तरफ आप ये भी कह रहे हैं कि आ, मोदी सरकार पर मुसलमान विरोधी होने का ना, आ, जो है वो तोहमत लगा रहे हैं एक तरीके से, तो लेकिन इसका फायदा कहाँ पर? सरकार तो मोदी की सरकार की या प्राइम मिनिस्टर मोदी की पॉपुलैरिटी जो है वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। वो जाते हैं मुस्लिम देशों में, उनकी आवभगत जो है वो इस तरीके की होती है, चाहे वो यूएई चले जाए, चाहे वो कतर का दौरा करके अभी आए, तो और कोई किसी मुस्लिम देश से तो उन्हें ऐसी प्रतिक्रिया नहीं मिलती।
देखिए, भारत की तस्वीर विदेशों में क्या बन रही है ये जानने की कोशिश कीजिए। भारत की तस्वीर विदेशों में बहुत ख़राब बन रही है। भारत की तस्वीर ये बन रही है कि यहाँ इबादत गाहें सुरक्षित नहीं है, यहाँ बुलडोज़र एक कम्युनिटी पर चलाए जा रहे हैं, यहाँ शरीयत के ख़िलाफ़ कानून लाए जा रहे हैं। तो यहाँ के मुसलमानों से आ, को सेटिस्फाई करने के बजाय अगर हमारे नेता बाहर जाकर मुस्लिम देश, देखिए, मुस्लिम देशों की अपनी राजनीति, हम तो अपने देश की बात कर रहे हैं, आप हमारे देश को दूसरे देशों से कैसे चलाएंगे?
फिर मुस्लिम देशों में पॉपुलैरिटी कैसे बढ़ रही है?
हमारा देश तो 20 करोड़ मुसलमान जो इस मुल्क में है वो तो सरकार से बात करेगा ना।
लोकसभा चुनाव आने वाले हैं, क्या इन कोई फर्क पड़ेगा?
सरकार उनसे, सरकार
आप जिस तरीके से मुखालिफत कर रहे हैं, क्या इसका कोई फर्क सीटों पे देखने को मिलेगा? कैसे आप विरोध करेंगे?
नहीं, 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 हम तो देखिए, हम तो जो पॉलिसी की बात है वो कर रहे हैं। सरकार को या किसी भी पार्टी को चाहिए कि वो जनता के रियल इश्यूज़ पर बात करे, समाज को बांटने वाले इश्यूज़ को ना उठाए, भावनात्मक इश्यूज़ को ना उठाए, आस्थाओं के इश्यूज़ को ना उठाए, और जो मुद्दे हैं सरकार की जो जिम्मेदारी है वो, वो सरकार निभाए। लेकिन आज असल मुद्दों से लोगों का ध्यान हटाकर आप मंदिर, मस्जिद, इस तरह के मुद्दों को उठाकर ये वो चाहते हैं।
वही मैं पूछना चाह रहा हूँ, लोकसभा चुनाव पे कोई असर पड़ेगा इसका?
असल में जो लोग इस एजेंडे को आगे बढ़ा रहे हैं वो ये समझते हैं कि असल मुद्दों पर बात करने से उनको राजनीतिक नुकसान होगा, इसलिए वो ऐसे मुद्दे लाना चाह रहे हैं।
ठीक है, तो शुक्रिया बात करने के लिए Salim Engineer, vice president Jamaat Islami Hind, जिनका कहना है कि लोकसभा चुनाव से पहले इस तरीके का एजेंडा चलाया जा रहा है ताकि पोलराइजेशन हो सके और बीजेपी के ऊपर ये आरोप लगा रहे हैं कि उनको फायदा मिल सके चुनावों में। कैमरा पर्सन मोहित कासले के साथ अहमद बिलाल, ABP news, दिल्ली।